अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम असद है और आज का ये video lesson JavaScript object oriented programming से रिलेटेड है। तो इस video lesson में मैं आपका JavaScript objects के साथ Introduction करवाने जा रहा हूँ। तो आगे चलने से पहले विजुअलाइज कर लेते हैं कि ऑब्जेक्ट क्या होता है। उसके लिए आ, मैंने एक इमेज कॉपी किया था और उसको मैंने यहाँ पे पेस्ट किया। इस इमेज में आप एक गाड़ी देख रहे हैं, ये गाड़ी एक ऑब्जेक्ट है, ये एक नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट है। जैसे एक चेयर है वो भी एक नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट है। उसके बाद अगर मैं अपनी एग्जांपल देता हूँ तो मैं एक ह्यूमन बीइंग हूँ, मैं भी एक ऑब्जेक्ट हूँ, मैं एक लिविंग बीइंग हूँ। हमेशा एक चीज़ याद रखें, जब भी objects की बात की जा रही होती है तो हर ऑब्जेक्ट से कुछ इंफॉर्मेशन बिलोंग करती है। वो क्या इंफॉर्मेशन होती है? कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं और वो ऑब्जेक्ट कोई फंक्शनैलिटी भी परफॉर्म करता है, कोई एक्शन परफॉर्म करता है। तो फॉर एग्जांपल अगर आप इस गाड़ी को देखते हैं, जो इससे रिलेटेड यहाँ पे प्रॉपर्टीज हैं वो ये हैं। इसकी सबसे पहली प्रॉपर्टी है नेम, उसके बाद मॉडल, उसके बाद वेट और कलर। अगर आप डिफरेंट गाड़ियों की बात करते हैं तो ये प्रॉपर्टीज आपको हर गाड़ी में कॉमन मिलेंगी, लेकिन जो इसकी आगे वैल्यूज हैं ये वैल्यूज आपको चेंज मिलेंगी। फर्दरमोर अगर आप गाड़ी के एक्शंस की बात करते हैं तो यहाँ पे देखें, इसका जो सबसे पहला वाला एक्शन है कार स्टार्ट, उसके बाद कार ड्राइव, यानी कि गाड़ी स्टार्ट होती है, फिर गाड़ी को ड्राइव किया जाता है, उसके बाद कार ब्रेक, गाड़ी की ब्रेक लगाई जाती है उसको रोकने के लिए, फिर कार स्टॉप। तो ये कुछ पॉसिबल यहाँ पे गाड़ी से रिलेटेड एक्शंस डिफाइन किए हुए हैं जिनको फंक्शंस कहते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये video lesson जब आप देख रहे हैं तो आपकी JavaScript प्रोग्रामिंग के साथ बेसिक अंडरस्टैंडिंग है। आगे मूव करते हैं और मैं आपके सामने कुछ JavaScript से रिलेटेड objects क्रिएट करता हूँ और एक्सप्लेन करता हूँ कि इसमें कितने मेथड्स हैं objects क्रिएट करने के। आज जो मैं टेक्स्ट एडिटर यूज कर रहा हूँ इसका नाम एटम है और ये फ्री है, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा और मैं इसको यूज़ करता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैं एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेता हूँ और एज यूजुअल इस फाइल को मुझे कहीं पे सेव करना होगा। इसको सेव करने के लिए मैं कोई डायरेक्टरी क्रिएट कर लेता हूँ। JSOOP के नाम से मैंने डायरेक्टरी क्रिएट की और इसमें जो मेरी फर्स्ट फाइल है वो index.html के नाम से है। और यहाँ पे मुझे एक सेकंड फाइल रिक्वायर्ड होगी। जो सेकंड फाइल रिक्वायर्ड है वो असल में JavaScript फाइल है। आ, उसको भी मैं सेव कर लेता हूँ। उसका मैं नाम रख देता हूँ Java sorry script dot J S.
यहाँ पे आप नोट करें, जिस तरह पिछले वीडियो लेसन्स में मैं स्पेसिफिक डायरेक्टरी स्ट्रक्चर यूज़ किया करता हूँ, लेकिन आज मैंने वो यूज़ नहीं किया। मतलब जो एक सिंगल फोल्डर है जिसका नाम जे एस ऊप है, उसके अंदर इंडेक्स फाइल है और उसके साथ ही मैंने स्क्रिप्ट डॉट जे एस वाली फाइल रख दी है, क्योंकि एक छोटा सा वीडियो लेसन है तो इसके लिए काफ़ी है। मतलब ज़रूरी नहीं है कि मैं जाके डायरेक्टरी स्ट्रक्चर प्रॉपरली वो क्रिएट करूं जो कि मैं एक प्रोजेक्ट के लिए करता हूं, और उसके बाद फिर स्पेसिफिक जगहों पे स्पेसिफिक टाइप की फाइल्स को रखूं। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे जो एच टी एम एल वाला पार्ट है इस पे मैं मार्कअप लिख लेता हूँ। It's doc type H T M L, H T M L और ये उसका क्लोजिंग टैग आ गया। और सबसे पहले हेड आ गया और हेड में कुछ इंफॉर्मेशन आ गई, मेटा चारसेट UTF-8 और उसके बाद टाइटल आ गया, और हेड के फौरन बाद यहाँ पे बॉडी आ गई। जो हेड वाला पार्ट है इसमें जो मेरी एक्सटर्नल JavaScript JavaScript फाइल है उसका सोर्स इंक्लूड करवा देता हूँ। उसके लिए मैं लिखूंगा स्क्रिप्ट सोर्स और इसको मैं लोकेशन बता दूंगा फाइल की, स्क्रिप्ट डॉट जे एस। ओके, तो अब स्क्रिप्ट वाली फाइल पे चलते हैं। JavaScript में जब भी आप objects क्रिएट करते हैं तो हमारे पास तीन तरह के मेथड्स हैं ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के। वो तीन तरह के मेथड्स कौन-कौन से हैं, वन बाय वन मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो सबसे पहला मेथड है ऑब्जेक्ट लिटरल नोटेशन। इसमें जो दूसरा मेथड है singleton object using new keyword. मुझे एक्चुअली जो एग्जैक्ट टर्म्स हैं वो तो याद नहीं है, लेकिन मतलब सारे के सारे जो मेथड्स हैं वो मैं अभी आपको शो करता हूँ तो चीज़ें आपकी समझ में आ जाएंगी। इसमें जो तीसरा मेथड है वो constructor function, using constructor function.
Different ways to create an object in JavaScript. Okay, अगर आप ब्राउजिंग करते हैं और आपके पास मे बी इंफॉर्मेशन हो एक्मा स्क्रिप्ट सिक्स की अगर आप बात करते हैं तो इसमें क्लासेस का कॉन्सेप्ट आ चुका है, यानी कि क्लास का कीवर्ड आप यूज करके क्लास बना सकते हैं। और अगर आप JavaScript में न्यू हैं और आपको बिल्कुल भी JavaScript का आइडिया नहीं, आपको सिर्फ बेसिक प्रोग्रामिंग का आइडिया है JavaScript यूज करते हुए, और आपको किसी दूसरी प्रोग्रामिंग का आइडिया है, तो डिफरेंट लैंग्वेजेस में अगर आप कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं तो आप क्लास का कीवर्ड यूज करते हैं, उसके बाद फिर क्लास नेम, और क्लास नेम के बाद आगे ब्रैकेट्स आ जाती हैं, क्लास की बॉडी आ जाती है, कुछ प्रॉपर्टीज आ जाती हैं और कुछ मेथड्स आ जाते हैं। मेथड्स क्या होते हैं? मेथड फंक्शंस होते हैं। प्रॉपर्टीज क्या होती हैं? प्रॉपर्टीज को एट्रीब्यूट्स भी कहते हैं। और ये वर्ड्स प्रॉपर्टीज, एट्रीब्यूट्स, इनको इंटरचेंजेबली यूज किया जाता है। इनको आप डेटा भी कह सकते हैं, डेटा, क्लास वेरिएबल्स। तो अभी हमारे पास कोई कंट्रोल अवेलेबल नहीं है कि हम लोग क्लास कीवर्ड यूज करें और क्लास बनाएं, फिर उसके बाद क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएं। ये चीज इन्होंने इंट्रोड्यूस कराई है एक्मा स्क्रिप्ट सिक्स में। तो अभी तक कुछ मतलब कंपेटिबिलिटी के इश्यूज आ रहे हैं, तो कंपेटिबिलिटी के इश्यूज जैसे ही रिजॉल्व हो जाएंगे तो उसके बाद फिर हम आसानी के साथ जिस तरह डिफरेंट लैंग्वेजेस में क्लास का कीवर्ड यूज करके ऑब्जेक्ट बनाते हैं, फिर सेम उसी मेथड के साथ ऑब्जेक्ट्स बना सकेंगे। तो अभी ये मेथड आप यूज नहीं कर सकते। ओके, यहां से स्टार्ट करते हैं ऑब्जेक्ट लिटरल नोटेशन से। आ, मैं उम्मीद करता हूं कि ये video lesson कुछ पीएचपी के डेवलपर्स भी देख रहे होंगे। अगर आप पीएचपी के डेवलपर हैं और उसमें अगर आप एरेज की बात करते हैं तो एरेज पीएचपी में दो तरह की होती है, एक एसोसिएटिव एरे होती है और एक इंडेक्स्ड एरे होती है। तो JavaScript में अगर आप आते हैं, JavaScript के अंदर इंडेक्स्ड एरे का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं है। अगर आपने कोई इंडेक्स्ड एरे बनानी है तो उसके लिए आप ऑब्जेक्ट लिटरल नोटेशन यूज करते हैं। यानी फॉर एग्जांपल अगर मैं JavaScript में आता हूँ और मैं कोई एरे डिक्लेयर करता हूँ तो एरे में आकर की वैल्यूज की शक्ल में मैं वैल्यूज इंसर्ट नहीं कर सकता। यानी फॉर एग्जांपल फर्स्ट नेम और इसके आगे कोई इसकी वैल्यू आ जाएगी, वैल्यू मैं लिख देता हूँ असद। ये बिल्कुल इनवैलिड है, JavaScript इस चीज को अलाउ नहीं करती है।
और अगर मैं इसको एक्सेस करना चाहता हूँ फॉर एग्जांपल, तो एक्सेस करने के लिए मैं अगर यहाँ पे ट्राई करता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और मैं यहाँ पे लिखता हूँ एरे, और जो मैंने इसको इंडेक्स नेम दिया जो कि एफ नेम है, उसके थ्रू मैं ये वैल्यू एक्सेस करना चाह रहा हूँ, मतलब ये वाली वैल्यू मैं एक्सेस करना चाह रहा हूँ। तो आप देखेंगे एरर आएगा। इसको मैं ब्राउजर में ओपन करता हूँ। ब्राउजर में ओपन करने के लिए मुझे मैनुअली जाना पड़ेगा, जेएसओप, और ये ब्राउजर खुल गया। यहाँ पे देखें आपको कुछ भी नजर नहीं आया। हमेशा एक चीज़ याद रखें, जब भी आप JavaScript की, अ, प्रोग्रामिंग कर रहे होते हैं, आप अगर कोई एरर्स आते हैं तो एरर आने के बाद सब-, सबसे पहली चीज़ ये है कि आपकी एग्जीक्यूशन रुक जाएगी। फर्दरमोर आपके एरर्स ब्राउजर में नजर नहीं आएंगे। तो ब्राउजर में एरर्स देखने के लिए आप F12 की की प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड पे। मैंने जैसे ही F12 की की प्रेस, प्रेस की तो ये देखें, आ, मेरी जो फाइल है JavaScript की वो इसको मिल नहीं रही है। फाइल का नाम मैंने ठीक से नहीं लिखा हुआ, मैंने स्क्रिप्ट जेएस लिखा हुआ है और उसमें पीरियड लगाना भूल गया हूँ, स्क्रिप्ट डॉट जेएस होना चाहिए था। वापस चलते हैं, इसको ठीक कर लेते हैं, स्क्रिप्ट डॉट जेएस। ओके, वापस ब्राउजर पे आते हैं। अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो कुछ नहीं हुआ। और ये जो ब्राउजर डेवलपर टूल्स हैं जिनको मैंने ओपन किया हुआ है नीचे, उसमें अगर आप देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ है अनएक्सपेक्टेड टोकन, और ये एक सिंटैक्स एरर है। ये किस टोकन की बात की जा रही है? इस कॉलन की बात की जा रही है। इसका मतलब ये है, इस एरर का मतलब ये है कि यहां पर ये जो मैंने कॉलन यूज किया हुआ है इसको एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा, ये अलाउ नहीं है। चलें एक और काम करते हैं, इसको मैं रिमूव करता हूं। रिमूव कर लेने के बाद एरे, और इसको इस तरह से कुछ डेटा असाइन करता हूं, आप देखेंगे ये काम करेगा। मैंने एक इंडेक्स डिफाइन कर दिया, उस इंडेक्स को मैंने एक नाम दे दिया जो कि एफ नेम है, फर्स्ट नेम, और उस इंडेक्स को मैंने एक वैल्यू असाइन कर दी जो कि असद है, और उसी वैल्यू को नीचे आके मैं राइट करवा रहा हूँ डॉक्यूमेंट पे। अगर मैं वापस आता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, एरर गायब हो गया और ये देखें आपके सामने रिजल्ट आ गया। अब आप कह सकते हैं कि अभी तो मैंने कहा था कि JavaScript में अगर आप आते हैं तो एसोसिएटिव एरेज नहीं है, उसमें एसोसिएटिव एरेज का कॉन्सेप्ट नहीं है, आप की वैल्यू पेयर्स की शे-, की फॉर्म में डाटा डिफाइन नहीं कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे तो आउटपुट आ गई है। हमेशा एक चीज़ याद रखें, ये अच्छी प्रैक्टिस नहीं है, ये सजेस्टेड नहीं है, ये स्टैंडर्ड नहीं है। अगर ये स्टैंडर्ड नहीं है तो आपके जहन में क्वेश्चन आ सकता है कि फिर JavaScript में अगर आपने कोई एसोसिएटिव एरे बनानी है तो आप कैसे बनाएंगे? उसके लिए आप JavaScript literal object literal notation use करेंगे। वो कैसे यूज की जाती है, आप उसकी तरफ आते हैं।
और हमेशा एक चीज़ याद रखें, अगर आप JavaScript में आते हैं तो JavaScript में तकरीबन तमाम चीज़ें objects हैं। कुछ डेटा टाइप्स हैं जैसे स्ट्रिंग है, उसके बाद बूलियन है, उसके बाद नंबर है, लेकिन आप उनको भी ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। न्यू का कीवर्ड यूज करने के साथ आप उनको भी ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। अभी मैं उस तरफ आता हूँ, पहले एक छोटी सी एग्जांपल आपके सामने कर लूँ, फिर मैं उस तरफ आता हूँ। ओके, इसमें अगर आपने कोई ऑब्जेक्ट बनाना है, ऑब्जेक्ट लिटरल नोटेशन यूज करके, तो उसका मेथड ये होता है, उसका सिंटैक्स ये है, var obj, ये एक वेरिएबल है obj जो कि उस ऑब्जेक्ट का रेफरेंस होल्ड कर, करेगा। कुछ मैं फॉर्मल टर्म्स यूज कर रहा हूँ, उस ऑब्जेक्ट का रेफरेंस होल्ड करेगा। लेकिन अगर आपको यहाँ पे भी कंफ्यूजन है तो आप डायरेक्टली कह सकते हैं कि मैंने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया और इस वेरिएबल को असाइन कर दिया, इट्स इनफ। और यहाँ पे असाइनमेंट ऑपरेटर आ गया, उसके बाद मैंने ब्रेसेस यूज कर ली, curly braces. Curly braces use करने के बाद अब यहाँ पे मेरे पास कंट्रोल अवेलेबल है, मैं की वैल्यू पेयर्स की फॉर्म में डाटा डिफाइन कर सकता हूँ, इसको डाटा असाइन कर सकता हूँ। Will work the same way, use PHP associative array. Okay, तो यहाँ पे मैं कुछ कीज डिफाइन कर देता हूँ और उन कीज से रिलेटेड कुछ मैं वैल्यूज भी डिफाइन कर देता हूँ। तो की डिफाइन करने के लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ फॉर एग्जांपल फर्स्ट नेम, उसके बाद कॉलन और उसके बाद जो भी इसकी वैल्यू आएगी, यानी वैल्यू का नाम मैं लिख देता हूँ असद। अब अगर मैं नीचे आता हूँ, इसको अगर मैंने एक्सेस करना है, इसको मैंने प्रिंट करवाना है, इसको प्रिंट करवाने के मेरे पास दो मेथड्स हैं। दो मेथड्स क्या क्या हैं, मैं यहाँ पे लिखूंगा obj जो कि इस वेरिएबल का नाम है, जो कि एक ऑब्जेक्ट है। अब इसकी प्रॉपर्टी जिसका नाम एफ नेम है, मैं इसको प्रिंट करवाने जा रहा हूँ। इसको प्रिंट करवाने के लिए मैं इसे एरे की शक्ल में भी एक्सेस कर सकता हूँ, यानी फॉर एग्जांपल मैंने एरे की, एरे के लिए जो स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं वो यूज़ की और इसके अंदर एफ नेम लिख दिया। अगर इसको ब्राउजर में देखते हैं तो आउटपुट आ जाएगी, रिफ्रेश, और ये सेम वही आउटपुट आ रही है। जस्ट टू मेक श्योर ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा, इस दफा मैं इनपुट थोड़ी सी चेंज कर देता हूँ। इस बार मैंने इनपुट थोड़ी सी चेंज कर दी। अगर मैं वापस जाता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ और ये देखें ये प्रॉपर काम कर रहा है। तो यहाँ पे जब objects की बात कर रहे हैं, इसको आप एक और तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। इसको एक्सेस कैसे किया जा सकता है? ऑब्जेक्ट पीरियड एफ नेम। क्यों इस तरह से एक्सेस किया जा रहा है? अगर आप ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का आपको पहले से आइडिया है तो याद रखें, आपको याद होगा कि ऑब्जेक्ट का नाम लिखते हैं, फिर आप पीरियड का साइन लगाते हैं और ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी को एक्सेस कर लेते हैं।
रिफ्रेश और देखें सेम आउटपुट आ रही है। ये यहाँ पे एक आ, मतलब ये फर्स्ट मेथड है जिसके थ्रू आप ऑब्जेक्ट objects बना सकते हैं। ओके, कुछ प्रिमिटिव डेटा टाइप्स हैं, मैं उन पे थोड़ा सा डिटेल में बात करना चाहता हूँ, लेकिन थोड़ा सा आगे चल के करते हैं। फर्दर मोर आप प्रॉपर्टीज को विदाउट डबल कोट्स भी डिफाइन कर सकते हैं इस तरह से, ये टोटली वैलिड है। और अगर इस प्रॉपर्टी को, जो फर्स्ट नेम प्रॉपर्टी है, अगर आपने इसको एक्सेस करना है तो इसको एक्सेस करने का सेम मेथड है, ऑब्जेक्ट डॉट एफ नेम, या आप इसको एक एरे की तरह भी एक्सेस कर सकते हैं। एरे की तरह कैसे एक्सेस कर सकते हैं? ओबीजे एफ नेम। अगर मैं रिफ्रेश करता हूं तो ये देखिए मेरे पास सेम रिजल्ट आ रहा है। ओके, तो इसको थोड़ा सा आगे लेके चलते हैं। अब ये जो मैंने ऊपर ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है, इसको मैं इसमें थोड़ी सी और डिटेल ऐड अप करता हूँ और इसका नाम मैं लिख देता हूँ पर्सन। पर्सन और उसके बाद एल नेम जो कि लास्ट नेम है, सी एच, और इस ऑब्जेक्ट के साथ एक मैं मेथड भी एसोसिएट कर देता हूँ, एक मैं फंक्शन भी एसोसिएट कर देता हूँ। फंक्शन कैसे एसोसिएट कर सकता हूँ? यहाँ पे मैं उस फंक्शन की प्रॉपर्टी डिफाइन करता हूँ वॉक, उसके आगे मैं एनोनिमस फंक्शन बनाऊंगा। एनोनिमस फंक्शन बनाने के बाद इसके अंदर मैं कोई कुछ मैं डिस्प्ले करवा देता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर ये फंक्शन कॉल होता है, ये वाला फंक्शन अगर मैं कॉल करता हूँ तो कॉल करने पे ये कोई काम करेगा, वो काम क्या करेगा, वो एक्शन क्या परफॉर्म करेगा, वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और इसमें सबसे पहले आ गया this dot F name. यहाँ पे आपको एक दिस के नाम से कीवर्ड नजर आ रहा है, आप यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन मैं अभी इसको एक्सप्लेन करता हूँ और आपके सामने इसकी सेंस बनेगी। एक्चुअली मैं दो वेरिएबल्स को कंबाइन कर रहा हूँ, स्ट्रिंग को कंकैटिनेट कर रहा हूँ, और मैं यहाँ पे लिखता हूँ this L name is walking.
अब असल में होगा क्या, मैं इस फंक्शन को कॉल करूंगा जिसका नाम वॉक है, और ये फंक्शन कॉल होने के बाद एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट हो जाएगा। एग्जीक्यूट होने पे ये मैसेज डिस्प्ले करवा देगा। मैसेज क्या है, फर्स्ट नेम यानी AssadUllahCh is walking, AssadUllahCh is walking, ये इसकी आउटपुट आएगी। इसको कॉल करते हैं पर्सन डॉट वॉक, क्योंकि वॉक एक ऑब्जेक्ट है, वॉक सॉरी वॉक एक फंक्शन है, इसीलिए उसके आगे मैंने पेरेंथेसिस लगाई, उसको कॉल किया। अगर इसको ब्राउजर में देखते हैं तो ये इसका रिजल्ट आ गया, AssadUllahCh is walking. तो इस एग्जांपल में मैंने प्रॉपर्टीज प्लस मेथड यानी जो एक्शन है इनको मैंने कंबाइन कर दिया एक ही ऑब्जेक्ट के अंदर। अब इसकी तरफ आते हैं, दिस की तरफ। दिस का मतलब क्या होता है? दिस बेसिकली रिप्रेजेंट कर रहा होता है करंट ऑब्जेक्ट को, मतलब जो ऑब्जेक्ट किसी प्रॉपर्टी को कॉल कर रहा होता है या किसी, अ, मेथड को कॉल कर रहा होता है, कहीं पे भी अगर आप दिस का कीवर्ड देखते हैं तो दिस बेसिकली ये वही ऑब्जेक्ट है जो उस प्रॉपर्टी को कॉल कर रहा है, ये उस फंक्शन को कॉल कर रहा है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कॉल कर रहा है पर्सन डॉट वॉक, ये पर्सन के नाम से ऑब्जेक्ट है जो कि वॉक के नाम से मेथड को कॉल कर रहा है। तो इसका मतलब, दिस का मतलब पर्सन है। I hope कि इसकी कुछ कोई सेंस बनी आपके सामने और इसको अंडरस्टैंड कर पाए हैं। लेकिन अगर फिर भी कंफ्यूजन हो तो आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं रिप्लाई कर दूंगा। ओके, फॉर एग्जांपल मैं इसका नाम चेंज कर देता हूँ, पर्सन वन कर देता हूँ, पर्सन वन। अब आप एक और प्रोजेक्ट, आप एक और सॉरी ऑब्जेक्ट बनाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप उसको कोई डिफरेंट इंफॉर्मेशन असाइन कर दें, तो मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी कर लेने के बाद मैं इसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट कर लेने पे डेफिनेटली मुझे इस ऑब्जेक्ट का नाम डिफरेंट रखना पड़ेगा। इसको मैं पर्सन टू कर देता हूँ और यहाँ पे जो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम है इनको मैं चेंज कर देता हूँ, जॉन स्मिथ। अगर पर्सन टू को यूज करते हुए मैं वॉक वाला मेथड कॉल करता हूं तो इस दफा instead of AssadUllah John Smith लिखा हुआ आएगा, जॉन स्मिथ इज वॉकिंग। इसको ट्राई करते हैं, पर्सन टू डॉट वॉक, इसको मैं कमेंट कर देता हूं ऊपर वाली लाइन को।
इसको ब्राउजर में देखते हैं, refresh, John Smith is walking. अब इस अप्रोच में मसला क्या है? फॉर एग्जांपल अगर आप एक से ज़्यादा objects बनाना चाहते हैं तो ये अप्रोच प्रॉपर काम नहीं करेगी। अब यहाँ पे मैंने पर्सन वन के लिए एक ऑब्जेक्ट बनाया और मुझे इतना सारा कोड लिखना पड़ा, सिक्स और सेवन लाइंस का मुझे कोड लिखना पड़ा। अगर मैंने किसी दूसरे पर्सन के लिए ऑब्जेक्ट लिटरल नोटेशन को यूज़ किया, ये सेम मेथड मैंने यूज़ किया और ऑब्जेक्ट बनाया, मुझे सात लाइनें और एडअप करना पड़ गई अपने कोड में, तो ये अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। अब हम ऐसा क्या काम कर सकते हैं कि इसी कोड को रीयूजेबल बना सकते हैं। यानी फॉर एग्जांपल अगर मैं दस objects भी क्रिएट करना चाहता हूं तो उनके लिए एक ही कोड रीयूज हो रहा होगा। अब इस तरफ आते हैं। ओके, तो मैं अगली लाइन पे आता हूं। अगली लाइन पे आने के बाद मैं एक फंक्शन डिक्लेयर कर लेता हूं, क्रिएट पर्सन ऑब्जेक्ट। इसको दो तरह की मैं इंफॉर्मेशन पास करता हूं, एफ नेम, एल नेम। इस फंक्शन को मैंने दो तरह की इंफॉर्मेशन पास की और ये फंक्शन काम क्या कर रहा है, ये मुझे एक ऑब्जेक्ट रिटर्न कर रहा है। मतलब ये इस तरह से मुझे एक ऑब्जेक्ट रिटर्न कर रहा है। इसके साथ मैं रिटर्न की स्टेटमेंट लिख देता हूं। अब यहां पे आप देखें जो फर्स्ट नेम आ रहा है एफ नेम और लास्ट नेम, इसको मुझे ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी एफ नेम को असाइन भी करवाना होगा। इसको असाइन करवा देते हैं, एफ नेम एल नेम। इनको मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूं ताकि किसी तरह की कंफ्यूजन न रहे आप लोगों के लिए। इसको मैं लिख देता हूं first name last name, first name last name. अब यहाँ पे हो क्या रहा है, जस्ट मैं ये फंक्शन कॉल करूंगा, ये मुझे एक ऑब्जेक्ट रिटर्न कर देगा। इस फंक्शन को मैं डाटा दे दूंगा और उस डाटा से रिलेटेड उस टाइप का मुझे ऑब्जेक्ट बना देगा। ये ये लाइंस रिमूव करके मैं ऊपर लिख देता हूँ जो कि पहले से लिखी हुई थी। अब इसकी मदद से क्रिएट पर्सनल पर्सन ऑब्जेक्ट की मदद से मैं कुछ objects क्रिएट करता हूँ। कॉपी, नीचे आते हैं, var p1 equals to function. अब यहाँ पे मैं लास्ट नेम पास कर रहा हूँ अली, और जो फर्स्ट नेम है वो है मोहम्मद, मोहम्मद अली। और इसी तरह अगर मैं एक से ज़्यादा objects यहाँ पे क्रिएट करना चाहता हूँ तो मैं इसी लाइन को कॉपी कर लेता हूँ just to save the time.
var p2 और यहाँ पे दूसरे का ऑब्जेक्ट आ गया, आयशा खान। इस दफ़ा जो सेकंड ऑब्जेक्ट है मैंने उसमें जो नेम है फर्स्ट नेम और लास्ट नेम उसको मैंने चेंज कर दिया। तो यहाँ पे आप नोट करें, जब मैंने लास्ट टाइम दो ऑब्जेक्ट्स बनाए थे तो दो ऑब्जेक्ट्स बनाने के लिए मुझे ये पूरे का पूरा कोड रिपीट करना पड़ा था। यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं जॉन स्मिथ के लिए मुझे फिर से छः सात लाइनों का कोड लिखना पड़ा था, लेकिन अगर आप नीचे आते हैं इस पार्ट पे तो ये छः सात लाइनों का कोड पहले से लिखा हुआ है और ऑब्जेक्ट बनाने के लिए मुझे सिर्फ एक लाइन ऐड करना पड़ रही है अपने कोड में। और इसमें अगर मैं मोहम्मद अली वाला ऑब्जेक्ट उसकी मदद से अगर मैं प्रॉपर्टीज को एक्सेस करना चाहता हूँ तो मैं इजीली कर सकता हूँ। कैसे कर सकता हूँ? डॉक्यूमेंट डॉट राइट और पी वन डॉट वॉक, सॉरी ये फंक्शन है, फंक्शन ऑलरेडी डॉक्यूमेंट राइट कर रहा है, तो मुझे ज़रूरत नहीं है कि ये फंक्शन मैं डॉक्यूमेंट राइट के अंदर लिखूं। मतलब ये फंक्शन जैसे ही कॉल होगा डॉक्यूमेंट डॉट राइट, ये डॉक्यूमेंट पे राइट कर देगा first name concatenated with last name is walking. अगर इसको ब्राउजर में देखते हैं तो ये देखें मोहम्मद अली इज वॉकिंग। तो ये एक मेथड है, अगर आप JavaScript में आते हैं तो आप ऑब्जेक्ट इस तरह से भी बना सकते हैं। और ये जो मैंने ऑब्जेक्ट्स बनाए हैं अभी आपके सामने, ये ऑब्जेक्ट लिटरल नोटेशन यूज करके बनाए हैं। कुछ और भी मेथड्स हैं इसके, वो भी देख लेते हैं। आ, ऊपर मैंने देखते हैं मैंने क्या मेंशन किया हुआ था, singleton object using new keyword. अब सिंगलटन ऑब्जेक्ट क्या होता है? सिंगलटन ऑब्जेक्ट एक सिंगल ऑब्जेक्ट होता है, मतलब उस टाइप के एक से ज्यादा ऑब्जेक्ट्स नहीं बन सकते हैं। आप कोई उस टाइप का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, आ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ var person equals to new of function. अच्छा, यहाँ पे आप नोट करें मैं न्यू का कीवर्ड यूज कर रहा हूँ, ठीक है, और ये एक एनोनिमस फंक्शन है, ये एक सिंगलटन ऑब्जेक्ट है, इस टाइप के आप और ऑब्जेक्ट्स नहीं बना सकते हैं। ओके, इसको कुछ इंफॉर्मेशन देते हैं और इसको इंफॉर्मेशन देने के बाद इसकी प्रॉपर्टीज को यूज करते हैं। अगर मैं वापस आता हूं, मैं इन्हीं प्रॉपर्टीज को यूज कर लेता हूं।
यहाँ पे आप नोट करें मैंने न्यू का कीवर्ड यूज किया हुआ है, तो हमेशा एक चीज याद रखें, जब भी आप न्यू का कीवर्ड यूज करते हैं तो उसके साथ आप दिस की प्रॉपर्टी यूज करते हैं अपनी प्रॉपर्टीज के साथ। यानी ये जो ऑब्जेक्ट पर्सन है इसकी प्रॉपर्टी एक फर्स्ट नेम है, एक लास्ट नेम है, और यहाँ पे मैं कॉलन यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे असाइनमेंट ऑपरेटर आ जाएगा इंस्टेड ऑफ दिस कॉलन, और एफ नेम जो प्रॉपर्टी है इसके साथ दिस का कीवर्ड आ जाएगा। अगर मैं इसको उसके बगैर एग्जीक्यूट करने की कोशिश करता हूं तो मैं आपको दिखाता हूं इसमें प्रॉब्लम क्या आएगी। Document dot write person dot f name, इसको ब्राउजर में देखते हैं, रिफ्रेश, और ये देखें अनएक्सपेक्टेड टोकन कहां पे आ रहा है, लाइन नंबर 53 पे। एरर्स काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, उनको अंडरस्टैंड करना चाहिए। आपने बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना जब भी कोई एरर्स आते हैं। आप मतलब रिलैक्स होकर आपने सोचना है कि एरर एग्जैक्ट किस जगह पे आ रहा है, और उसके बाद आपने उसको रिजॉल्व करना है। लाइन नंबर 53 पे मुझे जाना होगा। अगर मैं लाइन नंबर 53 पे आता हूं तो ये देखिए जो एरर एक्चुअली आ रहा है वो इस पार्ट का आ रहा है, एफ नेम का। यहां पे ये कहा जा रहा है कि मैं कॉलन यूज नहीं कर सकता, ये अलाउ नहीं है। जब मैं एक मैं न्यू का कीवर्ड यूज कर रहा हूं तो न्यू का कीवर्ड यूज करने के साथ मुझे यहाँ पे स्पेसिफाई करना होगा कि इस टाइम पे ये जो ऑब्जेक्ट मैं क्रिएट कर रहा हूं उससे रिलेटेड कौन कौन सी प्रॉपर्टीज हैं। तो ये बताने के लिए मुझे दिस का कीवर्ड यूज करना पड़ेगा, दिस एंड दिस। अब यहाँ पे दिस किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? दिस असल में पर्सन को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी कि जो भी प्रोजेक्ट, जो भी ऑब्जेक्ट इसको ऑन कर रहा है, इन प्रॉपर्टीज को ऑन कर रहा है, दिस उसकी बात कर रहा है। और यहाँ पे जो कॉलन आ रहा है, कॉलन की जगह पे इक्वल का साइन आ जाएगा, यानी कि असाइनमेंट ऑपरेटर आ जाएगा। इसको ब्राउजर में देखते हैं और यहाँ पे दिस वॉक आएगा, डॉट वॉक। इसको ब्राउजर में देखते हैं, refresh, unexpected token on line number 54। हाँ ये देखें यहाँ पे भी इक्वल का साइन आएगा, यानी कि असाइनमेंट ऑपरेटर आएगा। डॉक्यूमेंट मैं फिर से मिसस्पेल कर गया, डॉक्यूमेंट, रिफ्रेश, और ये देखिए जॉन, मैंने फर्स्ट नेम को प्रिंट किया और फर्स्ट नेम यहाँ पे प्रिंट हो गया। ओके, तो एक तो ये मेथड है ऑब्जेक्ट क्रिएट करने का। एक और मेथड है, उसमें आप कंस्ट्रक्टर फंक्शन यूज करते हैं। कंस्ट्रक्टर फंक्शन की मदद से भी आप ऑब्जेक्ट्स क्रिएट कर सकते हैं। यानी फॉर एग्जांपल इसको मैं कमेंट करता हूँ, इसको कमेंट कर लेने के बाद अब मैं कंस्ट्रक्टर मेथड जो है उसकी मदद से यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ। Creating an object using constructor function. यहाँ पे मैं लिखता हूँ लेट सपोज वार पर्सन, मैंने जो काम ऊपर किया हुआ था मैं उसको कमेंट नहीं करता। ओके ओके, मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे आके मैं लिखता हूँ न्यू ऑफ ऑब्जेक्ट। अब ये ऑब्जेक्ट क्या है? ऑब्जेक्ट एक कंस्ट्रक्टर फंक्शन है। तो कुछ देर पहले मैंने आपसे बात की थी इस video lesson के बिल्कुल स्टार्ट में, कुछ data types primitive data types हैं और वो ऑब्जेक्ट भी बनाई जा सकती हैं, यानी कि हम उन्हें ऑब्जेक्ट भी बना सकते हैं। वो क्या थी? उसमें स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग के बाद नंबर है, नंबर के बाद बूलियन है। ये बेसिकली JavaScript में डेटा टाइप्स हैं और इनको ऑब्जेक्ट भी बनाए जा सकते हैं। इनको आप ऑब्जेक्ट कैसे बना सकते हैं? ऑब्जेक्ट बनाने के लिए लेट सपोज मैं यहाँ पे लिखता हूँ var n equals to new of number। तो ये यहाँ पे जो आपको नजर आ रहा है ये असल में कंस्ट्रक्टर है, कंस्ट्रक्टर फंक्शन है, जिसकी वजह से न्यू का कीवर्ड यूज करके एक नंबर टाइप का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। ये अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। अच्छी प्रैक्टिस इसलिए नहीं है क्योंकि आप अगर न्यू का कीवर्ड यूज करते हैं और प्रिमिटिव डाटा टाइप्स को डिफाइन करते हैं तो वो डाटा टाइप्स आपकी बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज नहीं होंगी, परफॉर्मेंस में थोड़े से इश्यूज आएंगे। तो परफॉर्मेंस गेन्स के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा, अगर आपने आ, कोई वेरिएबल डिक्लेयर करना है और उसको कोई वैल्यू स्पेसिफिक असाइन करनी है, फॉर एग्जांपल कोई नंबर है, तो डायरेक्टली इस तरह से असाइन करें, आपको न्यू का कीवर्ड यूज करने की जरूरत नहीं है। ओके, तो यहाँ पे मैं न्यू का कीवर्ड यूज कर रहा हूँ और मैं एक ऑब्जेक्ट मैंने क्रिएट किया। अब ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के बाद मैं इसमें कुछ वैल्यूज, कुछ इसको मैं प्रॉपर्टीज असाइन कर रहा हूँ। प्रॉपर्टीज क्या थी? फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और एक प्रॉपर्टी थी वॉक। अब मैं ये तमाम की तमाम प्रॉपर्टीज इसको असाइन कर रहा हूँ। इसको असाइन कैसे की जाएंगी? सबसे पहले यहाँ पे आएगा ऑफ कोर्स ऑब्जेक्ट का नाम, पर्सन डॉट पर्सन ऑब्जेक्ट का नाम आ गया, उसके बाद F name equals to John, उसके बाद person dot last name equals to Smith, और उसके बाद Person dot walk equals to anonymous function. Anonymous function क्या करेगा, उसमें मैं ये लाइन कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ, वो ये काम करेगा असल में, मतलब फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को प्रिंट करवाएगा वो। अब ये जो मैं एग्जांपल कर रहा हूँ और जो मैं इससे पहले एग्जांपल कर चुका हूँ, ये सारी की सारी सेम एग्जांपल्स हैं, इनमें कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन कुछ एग्जांपल्स में मैंने न्यू का कीवर्ड यूज़ किया हुआ है। तो फजूल में न्यू का कीवर्ड आपने यूज़ नहीं करना, इससे परफॉर्मेंस पे इफेक्ट आता है। अगर आप अच्छी परफॉर्मेंस चाहते हैं तो आप न्यू का कीवर्ड बिला वजह यूज़ नहीं करेंगे। ओके, यहाँ पे मैं आता हूँ और अब इस फंक्शन को कॉल करते हैं वॉक के नाम से जो है, पर्सन डॉट वॉक। इसकी आउटपुट देखते हैं, रिफ्रेश, और देखें जॉन स्मिथ इज वॉकिंग। यहाँ पे जो मैंने ये कंस्ट्रक्टर यूज किया है ये प्री डिफाइंड है, आप अपनी मर्जी से अपना भी कंस्ट्रक्टर फंक्शन डिफाइन कर सकते हैं, it's totally up to you. और कैसे डिफाइन किया जा सकता है, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ पर्सन और इसको मैं कुछ डाटा असाइन कर देता हूँ और एल नेम, और जो नीचे वाला पार्ट है इसको मैं रिमूव करता हूँ, यहाँ पे एफ नेम लिख देता हूँ, और जो उससे नेक्स्ट पार्ट है उसमें मैं लिख देता हूँ एल नेम। और क्योंकि ये एक फंक्शन है, सॉरी मैं एक मिस्टेक कर गया हूँ यहाँ पे, एक्चुअली ये एक फंक्शन है, कंस्ट्रक्टर फंक्शन है, तो मुझे इसके साथ फंक्शन का कीवर्ड भी यूज करना पड़ेगा, राइट। तो इसके बाद अब मैं ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ। ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ var person equals to new of person, और जो ये कंस्ट्रक्टर मेथड कंस्ट्रक्टर फंक्शन है इसको मैं कुछ पैरामीटर्स पास कर देता हूँ। तो इसको जो मैं सबसे पहला पैरामीटर पास कर रहा हूँ वो है फॉर एग्जांपल आमिर शेख।
एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया, कंस्ट्रक्टर फंक्शन कॉल हो गया, वैल्यूज पास हो गई और जो वैल्यूज हैं वो स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज को असाइन भी हो गई। और उसके बाद लाइन नंबर 71 देखें, इस पे मैं वॉक वाला फंक्शन कॉल कर रहा हूँ। अगर आप इसकी आउटपुट देखते हैं ब्राउजर में, unexpected end of input. Yes, यहाँ पे आप देखें एक एक्चुअली ब्रैकेट मिस है, इस फंक्शन की क्लोजिंग ब्रैकेट मिस थी। वापस आता हूँ, refresh, can not set property F name of undefined. Sorry, ये मैं थोड़ी सी मिस्टेक कर गया हूँ यहाँ पे, मैं इसको ठीक कर देता हूँ। यहाँ पे दिस आएगा क्योंकि इस टाइम मैं एक ऑब्जेक्ट के अंदर हूँ, तो यहाँ पे दिस आएगा। यहाँ पे पर्सन लिखा हुआ था इसलिए एरर आ रहा था। ब्राउजर में आते हैं, मैं रिफ्रेश करता हूँ, आमिर शेख इज वॉकिंग। तो आप अब आप इस तरह से जो मैंने कंस्ट्रक्टर मेथड बना दिया, इसकी मदद से आप जितने मर्जी ऑब्जेक्ट्स बना सकते हैं। और ये जो कंस्ट्रक्टर फंक्शन है ये रीयूज होता रहेगा, मतलब ये इतना सा ही कोड बार बार इस्तेमाल होता रहेगा, इसी की मदद से आप बनाएंगे, आपको एक्स्ट्रा कोड लिखने की जरूरत नहीं है। ओके, तो इस लेसन को थोड़ा सा आगे और लेके चलते हैं। हमेशा एक चीज याद रखें, जब भी आप कोई ऑब्जेक्ट बना रहे होते हैं न्यू का कीवर्ड यूज करके, उसके साथ उसकी एक उसकी प्रोटोटाइप उसकी प्रोटोटाइप भी होती है। प्रोटोटाइप क्या होती है? जो ऑब्जेक्ट है अपनी प्रोटोटाइप से प्रॉपर्टीज को इनहेरिट कर रहा होता है। यानी फॉर एग्जांपल अगर मैंने यहाँ पे पर्सन की बात की तो पर्सन की भी प्रोटोटाइप है। अगर मैंने डेट ऑब्जेक्ट की बात की तो डेट ऑब्जेक्ट की भी प्रोटोटाइप है। मतलब न्यू का कीवर्ड आप जब भी यूज करेंगे और जो आपका कंस्ट्रक्टर फंक्शन होगा उसके पीछे प्रोटोटाइप एग्जिस्ट करेगी। यहाँ पे मैं एक चीज मेंशन करना भूल गया, ये एक रेगुलर फंक्शन है और रेगुलर फंक्शन की मदद से मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया है। तो अभी तक JavaScript के अंदर क्लासेस का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं है। JavaScript का कॉन्सेप्ट, JavaScript में क्लासेस का कॉन्सेप्ट आ तो चुका है, लेकिन वो ECMAScript 6 में आया है और उसकी अभी प्रॉपर कंपेटेबिलिटी अवेलेबल नहीं है। अगर आप डिफरेंट ब्राउजर्स में यूज करते हैं वो प्रॉपरली अभी कंपेटेबल नहीं है, तो इसलिए मैं भी उसकी बात नहीं करूंगा। तो अभी तक आप कह सकते हैं कि अगर आपने ऑब्जेक्ट्स बनाने हैं, आप एक तो कंस्ट्रक्टर फंक्शन यूज करके बना सकते हैं, उसके बाद ऑब्जेक्ट लिटरल नोटेशन है, आप वो भी यूज करके बना सकते हैं, और आप सिंगलटन ऑब्जेक्ट भी बना सकते हैं। जो प्रोटोटाइप वाला पार्ट है इसमें थोड़ा सा आगे मूव करते हैं।
प्रोटोटाइप वाले पार्ट में जाने से पहले मैं ऊपर आता हूँ, इस पार्ट में आता हूँ। तो इस पार्ट में आके आप देखें, अगर मैं चाहूँ कि जो पर्सन टू है मैं इसमें अपनी मर्जी की कुछ और प्रॉपर्टीज ऐड अप कर दूं, तो मैं आपको ऐड करके दिखाता हूं। यानी for example person two dot email, यहाँ पे आप नोट करें जो पर्सन टू के अंदर प्रॉपर्टीज अवेलेबल है वहां पे ईमेल वाली प्रॉपर्टी अवेलेबल नहीं है। अब इस ईमेल वाली प्रॉपर्टी को मैं कोई वैल्यू असाइन कर देता हूँ at the rate example dot com, और जो नीचे वाला कोड है उसको मैं अब के लिए कमेंट कर देता हूँ। इसके बाद इसकी आउटपुट देख लेते हैं। डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और मैं यहाँ पे लिखूंगा पर्सन टू डॉट ईमेल। इसको ब्राउजर में देखते हैं, रिफ्रेश, और ये देखें Asad at the rate example dot com. आप यहाँ पे नोट करें, अगर मैं वापस आता हूँ, जो पर्सन टू के नाम से मैंने ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है उसके अंदर कोई भी प्रॉपर्टी ईमेल के नाम से नहीं है। मैंने ऑब्जेक्ट की मदद से एक प्रॉपर्टी क्रिएट की और उस प्रॉपर्टी को मैंने कुछ डाटा साइन कर दिया जो कि ईमेल एड्रेस है, और उसने इसको इजीली एक्सेप्ट कर लिया। अब यहाँ पे एक चीज नोट करने वाली है, अगर आप, अगर मैं स्क्रॉल अप करता हूँ तो ऊपर एक और ऑब्जेक्ट है जिसका नाम पर्सन वन है। तो पर्सन वन के अंदर ईमेल वाली प्रॉपर्टी अभी एग्जिस्ट नहीं करती है। यानी फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे आके लिखता हूँ पर्सन वन और ईमेल, यानी कि पर्सन वन की ईमेल के नाम से जो प्रॉपर्टी है वो मैं एक्सेस करना चाह रहा हूं, तो ये प्रॉपर्टी एग्जिस्ट नहीं करती है, अनडिफाइंड। ये देखें यहाँ पे अनडिफाइंड क्यों आया, क्योंकि अगर मैं वापस जाता हूं तो जो मैंने प्रॉपर्टी बनाई थी असल में वो प्रॉपर्टी मैंने पर्सन टू के लिए बनाई थी, ये वाली प्रॉपर्टी मैंने पर्सन वन के लिए नहीं बनाई थी। तो ये जो ईमेल वाली प्रॉपर्टी है ये पर्सन टू में अब अवेलेबल है, पर्सन वन में अवेलेबल नहीं है। इसी तरह से आपके जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि आपने कंस्ट्रक्टर फंक्शन यूज करके बनाए हुए होते हैं, साथ आपने न्यू का कीवर्ड यूज किया हुआ होता है, आप उनमें भी अपनी मर्जी की प्रॉपर्टीज ऐड अप कर सकते हैं। कैसे ऐड अप कर सकते हैं? आप प्रोटोटाइप की मदद से भी कर सकते हैं। आपके सामने छोटी सी एग्जांपल करता हूं मैं। यहां पे मैं लिखता हूं, सबसे पहले तो मैं एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूं, var person equals to new of person, बल्कि लाइन ऑलरेडी नीचे, नीचे लिखी हुई है, मैं इसी को यूज कर लेता हूं, पर्सन न्यू ऑफ पर्सन। तो जो मैंने मेथड अभी ऊपर यूज किया था मैं वही मेथड यूज करता हूं, और मैं कोशिश करता हूं कि जो आ, मेरा ये ऑब्जेक्ट है पर्सन वाला, इसको मैं कुछ और प्रॉपर्टीज असाइन कर सकूं। यानी फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ Person dot email equals to Asad at the rate example dot com. अब इस प्रॉपर्टी को मैं एक्सेस करना चाहता हूं तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट, इसको मैं डॉक्यूमेंट पर राइट करवा देता हूं, उसके बाद लिखता हूं पर्सन डॉट ईमेल और देखते हैं होता क्या है। रिफ्रेश, और ये देखें प्रॉपर्टी आपके सामने आ गई। अब यहां पे आप नोट करें, ये जो प्रॉपर्टी है ईमेल वाली, ये यहां पे नहीं है, इस पार्ट में नजर नहीं आ रही, ये अलग से नजर आ रही है आपको, लेकिन ये प्रॉपर्टी इसमें एग्जिस्ट करती है। यहाँ पे एक और काम करते हैं, यहाँ पे एक और ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। आ, यहाँ पे मैं लाइन ब्रेक ऐड कर देता हूँ, var person three equals to new of person, और इसको मैं कुछ डाटा पास कर देता हूँ, पीटरसन थॉमसन। और यहाँ पर आके जो ईमेल वाली प्रॉपर्टी है मैं इसको एक्सेस करने की कोशिश करता हूँ। इस लाइन को कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट, और मैं यहाँ पे लिखता हूँ पर्सन थ्री ईमेल। पर्सन थ्री ये जो मेरा अभी न्यूली क्रिएटेड ऑब्जेक्ट है, और मैंने साथ यहाँ पे लिख दिया ईमेल। अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो ये देखें अनडिफाइंड, ऊपर ईमेल एड्रेस लिखा आ रहा है, नीचे अनडिफाइंड लिखा आ रहा है। तो ईमेल एड्रेस किस किस ऑब्जेक्ट से एसोसिएट करता है, किसकी प्रॉपर्टी है, ये पर्सन की है, इस पर्सन की है। ये देखें ये लाइन प्रिंट कर रही है मेरा ईमेल एड्रेस, और जो नेक्स्ट लाइन है वो अनडिफाइंड प्रिंट कर रही है क्योंकि ये प्रॉपर्टी मैंने डिफाइन नहीं की हुई है। अभी मैंने आपके साथ बात की थी कि जितने भी objects होते हैं जिनको आप कंस्ट्रक्टर मेथड न्यू का कीवर्ड यूज करके बनाते हैं, आप उनमें कुछ और प्रॉपर्टीज भी ऐड कर सकते हैं। और वो जितने भी objects होते हैं, प्रोटोटाइप बेसिकली खुद से एक ऑब्जेक्ट है, और हम जो खुद से objects वगैरह बनाते हैं या जो ऑलरेडी objects बने हुए हैं कंस्ट्रक्टर मेथड जिनमें यूज किया जाता है, वो सारे के सारे objects अपनी प्रोटोटाइप से कुछ प्रॉपर्टीज को एक्सेस करते हैं, यानी कि इनहेरिट करते हैं। ओके, अब उस तरफ आते हैं।
आ, ये मैंने इसको कमेंट कर दिया। कमेंट करने के बाद लेट सपोज मैं प्रोटोटाइप की मदद से इसमें कुछ ऐड करना चाहता हूँ, यानी फॉर एग्जांपल मैं यही लाइन कॉपी करके नीचे पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट कर दी। पेस्ट कर देने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ person, person dot prototype. Prototype के बाद जो आप न्यू प्रॉपर्टी इसको असाइन करना चाह रहे हैं, कोई मैं न्यू प्रॉपर्टी बना लेता हूँ लेट सपोज ईमेल के नाम से, email Aamir at the rate example dot com. अब इसको एक्सेस करते हैं। इसको एक्सेस करने के लिए आ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट और मैं इसके अंदर लिखूंगा पर्सन डॉट ईमेल। अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ, can not set property email of undefined, person dot prototype undefined. ये अनडिफाइंड कैसे है? आ, मतलब अगर मैं एरर देखता हूँ तो एरर लाइन नंबर 83 पे आ रहा है। हाँ, मैं यहाँ पे एक छोटी सी मिस्टेक कर गया था। मिस्टेक बेसिकली क्या थी, आ, ये जो मैं न्यू प्रॉपर्टी ऐड कर रहा हूँ प्रोटोटाइप की मदद से, इसको मुझे पहले लिखना होगा। इसको मैंने पहले लिख दिया। इसको पहले लिखने के बाद अब यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा पर्सन, ये जो कि कंस्ट्रक्टर फंक्शन का नाम है ये। ओके, उसके बाद अब मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ और इसकी आउटपुट देखते हैं। लाइन नंबर 85, मैं फिर से कुछ मिसपेल कर गया हूँ, डॉक्यूमेंट है। ब्राउजर में देखते हैं, रिफ्रेश करता हूँ, ये देखिए ईमेल एड्रेस आ गया। अब यहीं पे क्विकली मैं एक और, अ, इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ इसी टाइप का, और मैं उसको डिफरेंट वैल्यूज देखता हूँ, उसके साथ उसका रिजल्ट देखते हैं। पर्सन वन।
क्रिस हैरिस, और इस दफ़ा जो मैं ईमेल एक्सेस कर रहा हूँ पर्सन वन के थ्रू कर रहा हूँ। रिफ्रेश, और ये देखें आपके पास आउटपुट बिल्कुल ठीक आ रही है। हमेशा एक चीज़ याद रखें, जब भी आपने करंट ऑब्जेक्ट में ऑब्जेक्ट के बाहर रहते हुए ऑब्जेक्ट की मदद से कुछ प्रॉपर्टीज़ को ऐड अप करना होता है या कुछ फंक्शंस को ऐड ऐड अप करना होता है, तो उस टाइम पे आप प्रोटोटाइप यूज़ कर सकते हैं। जैसा मैंने भी आपको एक्सप्लेन किया कि प्रोटोटाइप इटसेल्फ एक ऑब्जेक्ट है और हम जितने भी ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं, यानी कि जिनको जो बेसिकली कंस्ट्रक्टर मेथड होता है उसको न्यू कीवर्ड के साथ आप इंस्टेंशिएट करते हैं, उस टाइम पे आप क्या करते हैं, अगर आपने उनमें कोई उसमें कोई प्रॉपर्टी ऐड अप करनी है या आपने उसमें कोई मेथड ऐड अप करना है तो उसके लिए आप प्रोटोटाइप यूज़ करते हैं। इसकी वजह से आप एक करंट जो आपका ऑब्जेक्ट है आप उसकी फंक्शनैलिटी को एक्सटेंड कर सकते हैं। यहाँ पे आप नोट करें, पर्सन डॉट प्रोटोटाइप मैंने लिखा, उसके बाद मैंने ईमेल लिखा और मैंने ये वैल्यू साइन कर दी। अगर आप नीचे आते हैं तो पर्सन वन की मदद से मैंने ईमेल को एक्सेस किया तो मुझे ये सेम ईमेल एड्रेस नज़र आ गया। उसके बाद यही सेम ईमेल एड्रेस जब मैंने पर्सन की मदद से एक्सेस किया तो मुझे नज़र आ गया। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि video lesson देखने के बाद आपको JavaScript object की अच्छी खासी समझ आ जाएगी। और अगर आप फिर भी स्टिल कंफ्यूज रहते हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा फेसबुक ग्रुप है, आप वहाँ पे भी उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। फर्दर मोर जो मेरा चैनल है यूट्यूब वाला, इसको आप सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से आपको फ़ायदा होगा, जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा आपको ईमेल आ जाया करेगी और आप ईमेल के थ्रू मेरी जितनी भी अपडेट्स आती हैं आप उनको देखते रहेंगे, आप हर टाइम पे अपडेटेड रहेंगे। Alright then, take care, bye bye.